ये कहानी एक ऐसी औरत की उपर आधारित है जिसका पती जंग में घायल हो जाता है और फिर वो अपनी पत्नी की परसनल जरूरतों को पूरा नहीं कर पाता जिस वज़े से वो औरत अपने ही नौकर के साथ अपनी जरूरतों को पूरा करती है अब इसके बाद कहानी में आगे क्या होता है ये हम आज की इस explanation में देखने वाले हैं पर दोस्तो उससे पहले अगर आपने मेरे दूसरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे वहाँ पर मैं इससे भी तगड़ी टैडी नाम के एक आदमी की मौत हो जाती है और उसकी डेड बोडी को उसके घर पहुचाये जाता है इसके बाद एक पार्टी में हम कोनी नाम के एक खुबसूरत लड़की को देखते हैं तब ही उसके पास एक आदमी आता है जिसका नम क्लिफट चैटरली था और वो बहुत अमीर था अब कुस दिर तक बाते करने के बाद वो दोनों एक दूसरे से इंप्रेस हो जाते हैं और साथ में डांस करने लगते हैं लेकिन कोनी के दोस डंकन को ये बिलकुल भी पसंद नहीं आता क्योंकि वो भी कोनी से प्यार करता था अब इन दोनों की ये मुलाकात प्यार में बदल जाती है और वो दोने एक दूसरे से शादी कर लेते हैं और शादी के वक्त वो दोनों ये कसम खाते हैं कि वो दोने एक दूसरे से हमेशा वफादार रहेंगे और कभी भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे अब उन दोनों की marriage life बहुत अच्छी चल रही थी पर अगले दिन ही Clifford को सेना में जाना पड़ता है क्योंकि वो एक soldier था वही जंग के दुरान Clifford घायल हो जाता है और उसे वापिस घर बेज दिया जाता है आज Clifford घर आ रहा था और सभी बहुत ज़्यादा खुश थे और उसका वेलकम करने के लिए घर के बाहर खड़े थे Clifford को देखकर कोनी बहुत ज़्यादा खुश होती है पर तब ही हम देखते हैं कि जंग में घायल होने के बाद Clifford के पेट के नीचे का पूरा हिस्सा पैरलाईज हो जाता है अब Clifford अपनी हालत से लाचार था और वो सबको थेंक्यू बोलकर अंदर आ जाता है वही कोनी Clifford को जिंदा देखकर खुश तो हो रही थी पर वो भी अंदर ही अंदर बहुत दुखी थी उनकी खुशियों बरी जिंदगी में कभी ऐसा मोड भी आएगा ये किसी ने सोचा नहीं था इसी बाद से दुखी होकर Clifford खुद को मारने की कोशिश भी करता है पर तब ही कोनी उसे रोक लेती है और वो से विश्वास दिलाती है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगी अब इसकी दूसरी तरफ हम Oliver को देखते है जो अपनी मंगेतर को लैटर लिख रहा होता है इस बार Oliver किसी ख़दान में काम नहीं कर रहा था बलकि इस बार वो जंग में था कुश दिनों बाद जब Oliver अपने घर आता है तो वो अपनी मंगेतर को किसी दूसरे आदमी के साथ देख लेता है और वो उससे बिना मिले ही वहाँ से चला जाता है कुश दिनों बाद Oliver काम मांगने के लिए क्लिफ़र के पास जाता है फिर जब क्लिफ़र उससे बात कर रहा होता है तब उससे पता चलता है कि Oliver जंग में उसी के अंडर काम कर रहा था क्लिफ़र इससे काफी इंप्रेस होता है और वो Oliver को उनके पक्षियों का खयाल रखने का काम देता है अपाही चोने की वज़े से क्लिफ़र अपने लिए एक गाड़ी खरीदता है और जब वो उसमें बैटकर गूमता है तो उसे लगता है कि मानों उसके पर वापस आ गए है फिर एक दिन वो कौनी के साथ Oliver के पास जाता है Oliver जंगल में बने वे एक कोटेज में रहता था और पक्षियों की देख भाल करता था वहाँ पहली बार कौनी Oliver को देखती है वहाँ से वापस आते वक्त कौनी Oliver को इशारा देती है पर Oliver उसे समझ नहीं पाता अगले दिन एक मेड कोनी के पास आती है और उसे बोलते है कि Oliver अपने कोटेज की चाबी मांग रहा है इस पर कौनी खुद उसे चाबी देने के लिए उसके पास जाती है फिर जब वो Oliver के पास पहुचती है तो Oliver उसे ठीक से बात नहीं करता और उसे बोलता है कि आपको ये तकलीव उठाने की कोई जरूरत नहीं थी कौनी को भी Oliver के इस behavior पर गुसा आ जाता है और वो गुसे में वहां से चली जाती है अगले दिन Oliver कौनी को एक letter लिखता है जिसमें वो अपने बरताव के लिए उससे माफी मांगता है इसके बाद कौनी फिर से उससे मिलने के लिए उसके cottage में जाती है जहां Oliver अपनी shirt उतार कर काम कर रहा था फिर जब कौनी उसके बदन को देखती है तो उसके भी तन बदन में आग लग जाती है ये देखकर कौनी खुद को control नहीं कर पाती और वो Oliver के पास जाने लगती है पर तबी Oliver भी उसे देख लेता है और अपनी shirt वापिस पहल लेता है क्योंकि वो कौनी की इज़त करता था कौनी को वो जगह बहुत पसंद थी इसलिए वो Oliver को बोलती है कि मैं हर रोज यहां पर painting करने आऊंगी इस पर Oliver उसे बोलता है कि मैं ये जगह आपके लिए साफ कर दूँगा और मैं किसी और जगह चला जाऊंगा कौनी उसे बोलती है कि तुम्हें कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है और तुम उसे इतना भाग क्यों रहे हो यहां कौनी Oliver से गुसा हो जाती है और वहां से जाने लगती है लेकिन तभी बारिशा जाती है इसलिए वो Oliver के साथ उसके cottage में चली जाती है जहां वो दोनों आग जला कर खुद को गरम करने लगते हैं पर तभी Oliver वहां से उट जाता है क्योंकि वो कौनी के इरादे समझ रहा था कौनी उससे पूछती है कि तुम उससे दूर क्यों भाग रहे हो तो Oliver उसे बोलता है कि मैं तुमसे दूर नहीं भाग रहा बस मैं डर रहा हूँ क्योंकि अगर Clifford को हमारे बार में पता चल गया तो मेरी नौकरी चली जाएगी अब क्योंकि Oliver ने कौनी को गरम करके ठंडा ही छोड़ दिया था इसलिए वो वहाँ से अपने घर चली जाती है एक दिन कौनी Clifford को बोलती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि हमारा कोई बच्चा नहीं है इस पर Clifford उसे बोलता है कि मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ और वो अपने शरीर को ठीक करने के लिए उस पर करंट के जटके देने लगता है Clifford दर्थ से बहुत चिला रहा था और फिर जब आखरी में कौनी से उसका दर्थ देखा नहीं जाता तो वो Clifford को रोक देती है अब Clifford इस काम में नाकाम हो गया था इसलिए वो रोने लगता है अब इसके अगले दिन कौनी जंगल में जाती है और वहाँ पर बैटकर एक डायरी पढ़ने लगती है पर तभी उसे Oliver के काम करने की आवास सुनाई देती है और वो तुरंत उसके पास चली जाती है जहां पौचकर वो छोटे चूजों को देखती है और उनको देखकर रोने लगती है उन बच्चों को देखकर वो अपने बच्चे को याद करती है जो शायद अब कभी भी पैदा नहीं होगा अब कोनी को रोतावा देखकर Oliver उसके पास आता है और उसे गले लगा लेता है अब Oliver भी कोनी को पसंद करने लगा था इसलिए वो उसे अपने साथ अपने कॉटेज में ले जाता है जहां वो दोनों घपा घप करते हैं अब कोनी पूरे दिन Oliver के साथ ही रहती है और फिर जब शाम होने को आती है तो Oliver उसे घर छोड़ने उसके साथ जाता है जाने से पहले कोनी Oliver से पूछती है कि तुमने जो किया है क्या तुमें उसका कोई पस्तावा है जिस पर Oliver उसे बोलता है कि नहीं मैं तुमसे प्यार करने लगा हूँ और अब तुम सिर्फ मेरी हो उसी राद बहुत तेज तूफान आता है और बादल गरजने लगते है Oliver को कोनी की बहुत याद आ रही थी इसलिए वो बहुत ज़दा दारू पी लेता है वही कोनी की नीन भी उड़ जाती है और वो भी Oliver की याद में सो नहीं पाती फिर वो खिड़की से Oliver की घर की रोशनी को देखती है और वो खुद को रोकनी पाती और दोड़ते हुए Oliver के पास चली जाती है और उसे जाते हुए उसके घर की एक मेड देख लेती है Oliver भी वहां कोनी का इंतजार कर रहा था और वो कोनी को बोलता है कि मुझे नहीं लगा था कि तुम उससे मिलने आओगी इस पर कोनी उसे बोलती है कि मैं तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगी और फिर वो दोनों वहां पर घपा घप करने लगते हैं एक दिन क्लिफर guardians के घर पर एक पार्टी होती है जहां पर डंकन भी आया होता है फिर क्लिफर्ड देखता है कि कोनी और डंकन साथमें डांस कर रहे हैं और उसे ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता अगली सुबह Clifford कोनी को बोलता है कि तुमारे लिए तुमारे पती से ज़्यादा इंपोर्टेंट एक बच्चा पैदा करना है कोनी हमेशा से एक बच्चा चाती थी और Clifford को लगता है कि इसलिए कोनी डंकन के करीब जा रही है पर इस बात से कोनी बहुत गुसा हो जाती है जिस पर Clifford उसे कहता है कि उसे इस बात से कोई फ़रक नहीं पड़ता कि तुम किसी से भी बच्चा पैदा करो बस वो बच्चा मेरा होना चाहिए अब इस बास से गुस्ता होकर कौनी ओलिवर के पास चली जाती है और उसके साथ गपा गप करती है एक दिन कौनी को पता चलता है कि वो प्रेगनेंट है तो वो इस बार में क्लिफड को बताती है क्लिफड ये सुनकर बहुत खूश होता है और वो कौनी से उस आदमी का नाम पूसता है पर कौनी उस आदमी का नाम उसे नहीं बताती एक दिन क्लिफड ओलिवर से मिलने उसके पास जाता है और वो कौनी को भी अपने साथ चलने को बोलता है अब वो दोनों जाए रहे होते हैं, पर तभी Oliver पीछे से आता है, और वो कौनी को किस करने लगता है अभी दोनों किस करी रहे होते हैं, पर तभी Clifford कौनी को आवाज लगाता है दरसल क्लिफ़र की गाड़ी किचण में फस गई थी तबी वहां पर ओलिवर आता है और वो उसकी गाड़ी को धक्का लगाने लगता है पर इसी दुरान वो जोर-जोर से खासने लगता है दरसल ओलिवर जब ख़दान में काम करता था तो उसके लंक्स खराब हो गए थे अब फाइनली ओलिवर उसकी गाड़ी को कीचर से निकाल देता है और खासता हुआ वहाँ से चला जाता है थोड़ी तिर बाद कोनी ओलिवर के पास आती है तो ओलिवर उसे गुसे में बताता है कि उसने 12 सालों तक उनकी खदानों में काम किया और अपने लंक्स खराब किये और इसके बाद उसे जंग के लिए फ्रांस बेज दिया गया वो बोलता है कि मेरी लाइफ तुम लोगों जैसी नहीं है इसलिए तुम अपने पती के पास चली जाओ अब एक दिन कोली की मेड मिस बॉल्टन ओलिवर के कोटेज में आती है जहां उसे कोनी की डायरी मिलती है और उस डायरी को देखकर उसे समझ आ जाता है कि कोनी की पेट में जो बच्चा है वो ओलिवर का है एक दिन Clifford आने वाले बच्चे की खुशी में अपने घर पर एक पाटी रखता है पर तब ही वहाँ पर Miss Bolton आती है और वो Clifford को बता देती है कि कोनी के पेट में जो बच्चा है वो Oliver का है फिजब कोनी Clifford से मिलती है तो Clifford उसे बहुत नाराज हो जाता है इसके बाद कोनी Miss Bolton क पास जाती है और उसे पूसती है कि तुम्हें ये बात किस ने बताई पर इस पर Miss Bolton उसे कुछ नहीं बताती है अब कोनी को लगता है कि शायद Miss Bolton को Oliver ने बताया होगा पर Miss Bolton उसे बोलती है कि उसने उसे कुछ नहीं बताया अब इस पर कोनी रोने लगती है और वो से बोल पर तब ही वहाँ पर Oliver आ जाता है और उसे देखकर कोनी उसे गले लगा लेती है, इसके बाद हम देखते हैं कि कोनी क्लिफड के घर पर आती है, जहां कोनी उससे डिवोस मांगती है, पर क्लिफड उसे मना कर देता है और Oliver को बुलाने के लिए बोलता है, पर फिर जब Oliver आपस में बहस करने लगते हैं और फाइनली कौनी और ओलिवर क्लिफट के गर को छोड़ कर चले जाते हैं उनके जाते वक्त क्लिफट वहाँ पर आता है और वो कौनी को तलाग देने के लिए मान जाता है अब कोनी और ओलिवर क्लिफट से बहुत दूर चले जाते हैं और हमेशा हमेशा के लिए साथ रहते हैं और कुछ इसी तरह से ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है